दोस्तों यहां कोई भी इंसान जम से ही सीख के नहीं आता है वो अपने आप और दूसरों से कुछ ना कुछ सीखता है स्पवागत है आपका दूस्तों स्क्रिंग बॉइंट में और आज हम बात करने वाल हैं टॉप 10 बेस्ट टेक्निस के वारे में जो कि दूस्तों गोकू दूसरे क्याक्टर से सीखा है दूस्तों बड़े स्टार्ट करने से पहले हम आपको बस इतना वदाना चाहते हैं अगर आप फूमर्च चलने पे नए हैं तो दूस्तों सब्सक्राइब करें ताकि इस सेलिटेट कोई विडियो आप में सगा सके दूस्तों जैसे कि आप सब जानती होंगे कि ड्रेगन बॉल के स्टार्टिंग से गोकू बहुत सारा चीज़ सीख चुका है गोकू अपने ट्रेनिंग के जरे खुद में ही दिरे दिरे फारफुल होते ही जाता है यहाँ पर दूस्तों ये ट्रेनिंग के दोरान गोकू कुछ-कुछ टेकनिक भी सिखने को मिलता है ज़्यादा टेकनिक मासलाट के टेकनिक के उपर ही बीस्ट होता है अगर हम देखे तो ऐसा नहीं है कि गोकू सिप और सिप टेकनिक अपने आप में ही सीखा है बल्कि दूस्तों कभी-कभी वो दूसरे से वी टेकनिक को सीखा है तो दूस्तों इस पीडियो में हम आपके लिए कुछ ऐसे टेकनिक को ले किया है जो कि दूस्तों गोकू दूसरे कारेक्टर से सीखा है यहाँ पर दोस्तो हम अल्ट्राइश्टीन को लेने वाले नहीं है क्योंकि दोस्तो मैक्सिमम लोग ये टैक्निक के बारे में जानती ही है और दोस्तो इसी के वज़े से हम इसको skip कर दिए हैं लेकिन अगर alternation होता तो ये नंबर बन पोजिशन पे डेफिनेटी होता तो दोस्तो रेक्ट्रम ना लेते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तो आपको भी पता हुगा कि गोकु को सबसे पहले ग्रेंट पागोहन नहीं फ्रेंड किया था गोकु का जानके एक्चुली में एक ऐसा टेक्निक है जो कि दोस्तो ग्रेंट पागोहन की द्वराही डेवलफ किया गया था लेकिन दोस्तो जैसे इस स्रीस आगे बढ़ते गया बहुत ही जल्दी कायफ होते गया था क्योंकि दोस्तो गोकु को उसका सिगनेचर टेक्निक की हिसाब से कामयामया यूज करना था लास्ते दोस्तो ये टेक्निक रॉक फीफर सीजर से ही इंसपर होके बना गया था अब इस वान आइन पे आता है कामयामया दोस्तो कामयामया एक ऐसा टेकनिक है जो कि दोस्तो सभी फैंस की बीच में बहुत ज़्यदा पॉफुलर है जब गोकू मास्टर रोशी का इफिक कामयामया ब्लास दिखा था तब गोकू इस चीज़ में फोकस करने लगया था बैसे वी कुछ समय के बाद गोकू मास्टर रोशी से कामयामया सिख्या था यहाँ पर दोस्तो मास्टर रोशी अपने पचा साल के ट्रेनी के दोरान कामयामया को इन्वेंड किये थे और दोस्तो फले 21 टेंक के जे बुड़ो काई तक यह टेकनिक का उतना यूस नहीं हुआ था पर दोस्तो ड्राइगन बॉल में यह एक बहुत यह अचा रोल निवाया था अविस्वार एट पे आता है तायू कैन दोस्तो एक तोसे देखा जे तो गुखू का एक वेट हैबिट है कभी कभी गुखू दूसे मासलाट से टेकनिक लाके वो टेकनिक को अपना कर लेता है वैसे दोस्तो टायू कैन टेकनिक तियान का था ये टेक्निक को सबसे पहले ट्यान के द्वारा यूज किया गया था और फिर दूस्तो बाद में इसको गोगे द्वारा यूज किया गया था लेकिन दूस्तो एक तो से देखा जी तो गोगो तायोकेन को अपने मूब में से एक नहीं मानता है लेकिन दूस्तो गोगो इसे तब से दोस्तों गोगो छोड़के कोई भी सके उपर मास्टर नहीं हो पाया था यहान तक कि दोस्तों केंग काय werden इसके उपर फुल इस्तमाल नहीं करपाया थे जो कि कायोग इन टेकनीक को इनवर्ण किये थे यहां पर दोस्तों की हिससे के हिसाब से जिसोचा जा सकता है कि ये गोकु का ही टेकनिक है लेकिन नाम उसी का होता है जो पहले जानता हो यहाँ पर दोस्तों फले गोकु कायोकेन के उपर पुरा मास्टर कर चुका है लेकिन दोस्तों कायोकेन का बहुत ही बड़ा डीमेरिट भी है एक त्वर से कायोकेन गोकु का स्टैमिना को ट्रेन कर ल ज्बना टेकनिक के सबसे इंट्रोडियस नहीं क्या गया था लेकिन दुस्तों ये टेकनिक एक एनेर्जी वाला कंट्रोल लेवल फाल्ल धा जित को फेक सकता था और दोस्तों गोकू अपने ट्रेणिंग के द हैं काउ थुटात हुज एंतल sonra 5P आता है इंस्टाहर् टॉस्मी है जिनके पास अंजानी होता है यहां पर दुस्तों गोकू वही रहें के लगवग 기 एक साल के किसे दोस्ते वर्ल में जाके मैटामोरं से सीखा था वले दोस्तों गोकु यह टेकनीक को मैटामोरं से सीखा था पर दोस्तों सीरिस में फिचन डैंस को सबसे पहले गोक की द्वारा इंट्रोडिस क्या गया था और गोकु ने यह सिखाया था गोटैन अट्रंक्स को मगर दोस सा pela गोचिटा अब इस वर्थरीपिया आता है पोठा रा फ्यूजन दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि प्वठा रा फ्यूजन को यूस्त काने के लिए पोठा रा येरिंग का जुर्वत होता है अगर नहों हम वजिटो कवीवी किसी ओपरेंड को पूरी तरीके से नहीं हारा है लेकिन दोस्तों ये उनको बहुत ही गजब का टक्कर दिया है जैसे के दोस्तों मार्चिन्बू हो गया और मर्च चामा सुरू हो गया अब इसमार 2 पे आता है माफुवा दोस्तों एक तरस से माफुवा ना ही एनिमी में और ना ही मैंगा में उतना चला था यहांपर दोस्तों माफुवा टेक्निक को सीखने के लिए गोकू मास्टर रोशी से मिला था और उनसे ही ये टेक्निक सीखने के लिए बोला था यहांप पर अगर हम एक्जमाइन करें तो यह एक सीलिंग टेकनिक है लेकिन माफुबा टेकनिक एनमे और मेंगा दोनों में उतना आचा सावित नहीं हुआ था पर दोस्तों फेंस सर्विस के सबसे देखाजे तो यह कहीं न कहीं बहुत यह सदा इंटरेस्टिंग भी था अब दोस्त हकाई को गोकु भी यूज़ कर सकता है यह हकाई टेकनिक गोकु से तब आया था जो गोकुबा फाइट मर्च जामाजु के साथ चल रहा था अबर दोस्तों देखाजे तो गोकु को यह टेकनिक सीखते हुए एनमी में कभी दिखाया नहीं किया है पर दोस्तों जब जब ज सेखते हुए नहीं दिखाय गया है तो दोस्तो यही था टॉप 10 ऐसे टेकनिक्स के बारे में जो कि दोस्तों से तोस्तों को कैसा लगा कमेंट बख्स पे सब मरे करना मत भूलेगा जिससे में मॉटिवेशन मिलता रहेगा और हम अब तक ऐसे आजम कॉंटेंट पहुच आते रहेंगे जो दोस्तों से वाफस मिलते हैं किसी दूसरे ने वीडियोस में